सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। आप देख रहे हैं आप देख रहे हैं आलीशान are news. Alishaan R news.
नमस्कार, मैं हूं अंजलि अग्रवाल। आप देख रहे हैं AR_News. खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले नज़र डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। सर्वधर्म सामूहिक विवाहों का होगा भव्य आयोजन, केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले ने किया शुभारंभ। उदयपुर में दिन दहाड़े हुई फायरिंग, आठ किलोमीटर पीछा कर उप सरपंच के पति ने कार पर किए फायर। डोडा पोस्त के साथ युवक को किया गिरफ्तार, बैग में डोडा पोस्त भरकर कर रहा था बस का इंतजार। रोडवेज बस में महिला के गले में चेन हुई पार, डूंगरपुर रोडवेज की घटना। अब खबरें विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं सर्वधर्म सामूहिक विवाहों के होंगे आयोजन की। समाज में सामाजिक समरसता लाने एवं पूर्णतः दहेज मुक्त विवाह को बढ़ावा देने के लिए मुंबई में अंतर्राष्ट्रीय संस्था फुलोरा फाउंडेशन एवं Mehndi research and welfare society Udaipur Rajasthan के संयुक्त तत्वाधान एवं शक्ति संगठन के द्वारा राष्ट्रीय स्तर के सामूहिक विवाह कार्यक्रम प्रोजेक्ट मेहंदी पोस्टर का विमोचन द्वारा शुभारंभ सामाजिक मंत्री केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री रामदास आठवले ने किया और इस कार्यक्रम की और इस कार्यक्रम की सफलता के लिए शुभकामना आश्वासन सहित आशीर्वाद दिया।
कार्यक्रम में अंतर्राष्ट्रीय संस्था फुलोरा फाउंडेशन मुंबई के मैनेजिंग ट्रस्टी अरुण सबनीस, शक्ति संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष एडवोकेट नितिन शर्मा, राष्ट्रीय संयोजक सचिन दत्त शर्मा, एडवोकेट राजेश बोथरा, महासचिव Anand Jain, Mehndi research welfare society सेवा संस्थान के महासचिव आज़ाद खान एवं आर पी आई राष्ट्रीय पार्टी मुंबई के कई कार्यकर्ता उपस्थित रहे। सामूहिक विवाह कार्यक्रम हेतु कमेटी का भी इस अवसर पर प्राथमिक स्तर पर गठन किया गया, जिसमें माणक नगर, जसवंत नगर, सलीम शाह एवं छगल सालवी उदयपुर को राष्ट्रीय संयोजक, शिवराज मिश्रा बनारस, मुंबई, मोहम्मद नफीस और एडवोकेट हेमेंद्र साहू को सह संयोजक मनोनीत किया गया। सर्वप्रथम ये विवाह राजस्थान में किए जाएंगे, जिससे राज्य के कई लोग एवं प्रवासियों को अपने राज्य में सामाजिक भागीदारी करने का मौका मिलेगा। इसी क्रम में राजस्थान में पहले दौर में ग्यारह सौ युवक युवतियों के जोड़े के विवाह लक्ष्य निर्धारित किया गया, जिसमें सर्वधर्म एवं जातियों के लोग शामिल किया जाएगा। विवाह समाज स्तर पर ही किए जाएंगे। इसका उद्देश्य फिर से समाज एवं संयुक्त परिवारों को जोड़ना एवं सामाजिक कुरीतियों, दहेज जैसी एवं विवाह में होने वाली फिजूल खर्ची को रोकना है। आज आपसी सामंजस्य के अभाव से नवविवाह जो टूट जाते हैं, जिसकी रोकथाम हेतु संस्थानों के परामर्श द्वारा पूर्ण प्रयास किया जाएगा। सभी समाज के सामाजिक कार्यकर्ता से इस पूर्ण कार्य में जुड़ने का निवेदन आह्वान किया गया है। शीघ्र ही इसकी राष्ट्रीय कार्यकारिणी का गठन किया जाएगा, जिसमें सामाजिक कार्यकर्ताओं एवं प्रबुद्धजनों, दानदाताओं एवं प्रशासनिक व्यवस्थापकों के आवेदन आमंत्रित है। संभाग स्तर पर प्रथम सामूहिक विवाह कार्यक्रम का आयोजन उदयपुर में होगा। इसी क्रम में संभाग स्तर, जिला, विधानसभा स्तर पर ऐसे आयोजन किए जाएंगे। इस कार्य हेतु स्तर पर संगठन कमेटी का भी गठन किया जाएगा। दानदाताओं को राष्ट्रीय, राज्य एवं जिला स्तर के कार्यक्रम में सम्मानित किया जाएगा।
आज फुलोरा फाउंडेशन और मेहंदी रिसर्च सोसाइटी के जॉइंट वेंचर के जरिए हमने एक ऐलान किया है कि ग्यारह सौ जोड़ों का राजस्थान में सामूहिक विवाह करने का प्रोग्राम डिसाइड किया है। आज केंद्रीय मंत्री रामदास जी आठवले इनके हस्ते हमने आज पोस्टर का अनावरण किया है और इस शुभ अवसर पर मैं सभी लोगों को आह्वान करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस प्रोग्राम में जुड़े। इस सामूहिक विवाह सम्मेलन का मेन उद्देश्य ऐसा है कि आज माता पिता अपने बेटी या बेटे के शादी के लिए कर्जा लेते हैं और जीवन भर कर्जा चुकाते बैठते हैं। हमने ये ऐलान किया है कि ये कर्ज मुक्त, दहेज मुक्त शादी रहेगी, जिससे एक सामाजिक बदलाव हो जाएगा और बच्चों का भविष्य भी उज्जवल हो जाएगा, क्योंकि ये इससे जो पैसा बचता है जिसका आधार उनको जिंदगी भर मिलता रहेगा।
उदयपुर के प्रतापनगर थाना इलाके में कार सवार युवकों पर फायरिंग से हड़कंप मच गया। कार सवार दो लोगों ने करीब आठ किलोमीटर पीछा कर उसके चल रही कार के पास आकर फायर किए। हालांकि दोनों गोली कार के नंबर प्लेट पर लगी। इसके बाद पीड़िता युवक सीधा प्रतापनगर थाने पहुंचा। घटनाक्रम बताया, मामला लेन देन के विवाद का है।
घटना रविवार सुबह नौ बजे की है। दरअसल खेमली निवासी अमित शर्मा अपने रिश्तेदार राकेश के साथ उदयपुर से खेमली जा रहे थे। इसी दौरान भैंसड़ा कला चौराहे के पास किशन डांगी और गणपत डांगी उन्हें मिले। किशन के रिश्तेदार जितेंद्र का अमित से पहले लेन देन का कोई विवाद चल रहा है। शनिवार शाम को भी अमित और जितेंद्र का झगड़ा हुआ। इसी से नाराज किशन ने अमित को जान से मारने की धमकी कोशिश की। इसी दौरान उसे रिवॉल्वर निकाल ली। इससे घबराया अमित तुरंत कार लेकर मौके से उदयपुर के लिए रवाना हो गया। इसके बाद किशन और गणपत भी गाली गलौज करते हुए अमित की कार का पीछा करते रहे। करीब आठ किलोमीटर आगे पावर हाउस चौराहे पर किशन ने अमित की कार पर फायरिंग की। इस दौरान अमित की चलती कार पर किशन ने दो गोली मारी। गोली कार के नेम प्लेट पर लगी। इसके बाद तेज स्पीड से कार भगाकर अमित सीधा प्रतापनगर थाने पहुंचा। अमित शर्मा के डंपर और ट्रैक्टर से पत्थर सप्लाई का व्यवसाय है।
उनका जितेंद्र से रुपए के लेन देन को लेकर विवाद चल रहा है। पुलिस को जानकारी मिलते ही थानाधिकारी दर्शन सिंह ने भी उससे बात की। अमित ने भैंसड़ा कला निवासी जितेंद्र डांगी के साथ किशन डांगी और खेमली निवासी गणपत डांगी के खिलाफ नामजद रिपोर्ट दी है। गणपत डांगी खेमली उप सरपंच का पति है।
गणपत डांगी और उप सरपंच किशन डांगी दोनों ने गाड़ी आगे लगाकर और पैसे जो मेरे पैसे का विवाद चल रहा था, इन्होंने मेरे को धमकाया कौन से पैसे क्या और गन निकाली, गन निकालते मेरे को मारने लगे, धमकाने लगे। तो मैं वहाँ से भाग गया। भागा तो इन्होंने मेरे पीछे पीछे गाड़ी लगा दी और वापस पावर क्रॉस करते ही इन्होंने मेरे ऊपर फायरिंग कर दी और मेरे को अभी भी जान से मारने की धमकी दे रहा है।
पुलिस की सख्ती के बाद तस्करों ने डोडा पोस्त परिवहन के कई नए रास्ते तलाश किए हैं। शनिवार को ऐसा ही मामला पुलिस के सामने आया, जहां जोड़दास फाटक के बाद बस का इंतजार कर रहे एक युवक को पुलिस ने डोडा पोस्त के साथ गिरफ्तार किया है। युवक ने अपने दो बैग में डोडा पोस्त भर रखा था, जिसे वह जोधपुर ले जा रहा था। पुलिस ने युवक को गिरफ्तार कर लिया है और एन डी पी एस के तहत मामला दर्ज कर जांच सुभाष नगर थाना प्रभारी पुष्पा कसोटिया को सौंपी है।
सदर थाना प्रभारी जगदीश प्रसाद ने बताया कि डी एस टी प्रभारी अयूब मोहम्मद ने सूचना दी थी कि जोधडास फाटक के पास एक युवक द्वारा डोडा पोस्त ले जाया जा रहा है। इस पर पुलिस ने जोधडास फाटक पर बस का इंतजार करते जोधपुर के भोपालगढ़ निवासी विश्वनाराम पुत्र बालूराम विश्नोई को हिरासत में लेकर पूछताछ की। उसके बैग में सत्ताईस किलोग्राम डोडा पोस्त बरामद किया गया। विश्वनाराम ने बताया कि वह इस डोडा पोस्त को बस में रखकर ले जाने वाला था। उसने यह भी बताया कि उसमें डोडा पोस्त ले जाने के बारे में कोई शक भी नहीं करता है। पुलिस ने इस संबंध में मामला दर्ज कर लिया है और डोडा पोस्त सप्लाई करने वाले आरोपी के बारे में जानकारी जुटाई जा रही है।
डूंगरपुर रोडवेज बस में महिला के गले से चेन पार हो गई। यह घटना डूंगरपुर रोडवेज की है। सूचना बस चालक और परिचालक को दी।
पीड़ित महिला सीता रावल ने बताया कि जेगी से डूंगरपुर रोडवेज आकर अहमदाबाद से Partapgard जाने वाली रोडवेज बस में साबला के लिए जाने के लिए चल रही थी। बस में चढ़ने के दौरान महिला को पीछे से एक युवक ने धक्का मारा, जिसके बाद महिला बस की सीट पर जाकर बैठ गई। बस रवाना होने के बाद आसपुर मार्ग से खेड़ा का कचवासा पर पहुंचने पर महिला को पता चला कि गले से चेन गायब है, जिसकी सूचना बस चालक व परिचालक तथा साबला में अपने परिजनों को दी, जिसके बाद बस को आसपुर थाने में ले जाकर खड़ी करवाई गई। घटना की पूरी जानकारी आसपुर पुलिस को दी। सूचना मिलने पर मौके पर सीता रावल के रिश्तेदार भी मौके पर पहुंच गए तथा पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
गेजी से आ रही हूँ मैं, तो डूंगरपुर से मैं अहमदाबाद ये बस में चढ़ी। वहाँ से मेरे साथ ये जब चढ़ने के टाइम पे मैं एक लड़का मेरे पीछे आया, मैं चढ़ने के टाइम पे एक लड़का पीछे से आया, उसने मेरे को धक्का मारा। जैसे धक्का मारा वैसे मेरे को लगा कि वो मतलब चढ़ने की कोशिश कर रहा है घर अंदर बैठने की जगह, ऐसा लगा मेरे को। तो मैं साइड हो गई, उसको जाने दिया। फिर मैं जैसे बच्चा हो ये के अंदर जाके बैठी, थोड़ी देर हुई, मतलब ये खेड़ा जैसे पास में आया, ये वहाँ से मुझे पता चला कि मेरे गले में चैन नहीं।
तो मैंने आजू बाजू पूछा, मतलब तो मतलब आधे तोले से ऊपर ऊपर थी।
कितने तोले की चेन थी?
रूस यूक्रेन संकट के बीच फंसे व्यक्तियों व विद्यार्थियों के लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के एक फैसले के बाद राज्य सरकार की पहल रंग ला रही है। रविवार को एम बी बी एस में अध्ययनरत यहां की दो बेटियां सकुशल पहुंची। जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा ने बेटियों का स्वागत किया तो बेटियों ने सरकार की पहल का आभार जताया है। फ्लाइट से उदयपुर पहुंची यूक्रेन में एम बी बी एस की छात्रा भार्गवी वशिष्ठ व मोक्षिता उपाध्याय को रिसीव करने खुद जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा डबोक एयरपोर्ट पहुंचे। कलेक्टर मीणा व ए डी एम सिटी अशोक कुमार ने दोनों छात्राओं को सकुशल उदयपुर पहुंचाने पर स्वागत किया और यहां पर उनसे बात की। दोनों छात्राओं और उनके परिजनों ने उनकी सकुशल स्वदेश वापसी पर भारत सरकार और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का आभार जताया। राजस्थान में चित्तौड़गढ़ जिले के भदेसर उपखंड क्षेत्र के आसावरा माता मंदिर में रविवार सुबह पाँच बजे से भक्तों का तांता लगा रहा। सभी भक्तों ने माता के दर्शन किए।
भक्तों की लंबी लंबी लाइन में लगकर महिला पुरुष अपने हाथों में माता रानी का श्रृंगार लेकर माता रानी के दरबार में नारियल प्रसाद एवं श्रृंगार का सामान लेकर मंदिर पहुंच रहे हैं और माता रानी के दरबार में भक्तों के द्वारा पूजा अर्चना की जा रही है। वक्त आपने मुराद देकर माता आवरा माता के दरबार में भक्तों ने अपनी मनोकामना के साथ चूरमा बाटी का वह भी माता के दरबार में भोग लगाया और माता रानी उनके परिवार में सुख समृद्धि की कामना बनी रहे। जबकि इस अवस्था में आसावरा माता कमेटी के द्वारा माकूल व्यवस्था की गई।
यहाँ हमने जो व्यवस्था कर रखी है मंदिर मंडल ने, उसके आराम से गार्ड लगा रखे हमने और शांति से व्यवस्था से दर्शन करवा रहे हैं उनको। दर्शनों में कोई परेशानी नहीं आ रही है, ठीक है। लाइन लग रही है, गार्ड लग रही है, कोई किसी बात की वारदात नहीं है। शांति से दर्शन हो रहे हैं यात्रियों को।
सर, ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कितनी बजे से मंदिर में भीड़ सवेरे से चालू है?
सुबह साढ़े पाँच बजे से भीड़ चालू है, साढ़े पाँच बजे से भीड़ चली रही है।
किस तरह
सुबह साढ़े पाँच बजे से मंदिर खुला।
भक्तों भक, भक्तों के लिए किस तरह की व्यवस्था की गई है?
भक्तों के लिए तो चल रही है व्यवस्था, अच्छी है यहाँ अंदर, कोई व्यवस्था में कमी नहीं है।
झालावाड़ जिले के बकानी थाना पुलिस ने मादक पदार्थ तस्करों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए पच्चीस ग्राम स्मैक सहित एक मादक पदार्थ तस्कर को गिरफ्तार किया है। तस्करी में प्रयुक्त की गई बुलेट बाइक को भी पुलिस ने जब्त कर लिया है।
मामले की जानकारी देते हुए झालावाड़ पुलिस अधीक्षक मोनिका सेन ने बताया कि मादक पदार्थ तस्करी पर प्रभावी रोकथाम के लिए जिले भर में अभियान चलाया जा रहा है। इसी के तहत अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक प्रकाश शर्मा के निर्देशन में तथा डी एस पी नीरज कुमारी शर्मा के सुपरविजन में बकानी थाना अधिकारी मोहम्मद इब्राहिम द्वारा टीम गठित की गई थी। बकानी थाना पुलिस की टीम आज सुबह महेशपुरा रोड पर गश्त कर रही थी। उसी दौरान एक बुलेट सवार युवक को संदेह के आधार पर रोककर तलाशी ली, जिसके पास एक पुड़िया में रखी पच्चीस ग्राम स्मैक बरामद हुई, जिसे जब्त कर आरोपी रईस खान निवासी पिड़ावा को N D P S act के तहत गिरफ्तार कर लिया। आरोपी की बाइक को भी पुलिस ने जब्त कर लिया है। पुलिस आरोपी से तस्करी से जुड़े उसके नेटवर्क के बारे में जानकारी हासिल कर रही है।
झालावाड़ जिले के उन्हेल थाने क्षेत्र में खेरखेड़ा गांव में एक किसान की करंट लगने से मौत हो गई। मृतक के परिजनों ने बताया कि मृतक अंतर सिंह उम्र पैंतालीस वर्ष अपने कुएं पर विद्युत मोटर चालू करने गया हुआ था। इसी दौरान करंट की चपेट में आ गया, जिसकी मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। परिजन मृतक को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र चोमहला लेकर आए, जहां उन्होंने पुलिस की मौजूदगी में शव का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों के सुपुर्द करके मामला जांच में लिया है। चलते चलते नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। सर्वधर्म सामूहिक विवाहों का होगा भव्य आयोजन, केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले ने किया शुभारंभ। उदयपुर में दिन दहाड़े हुई फायरिंग, आठ किलोमीटर पीछा कर उप सरपंच के पति ने कार पर किए फायर। डोडा पोस्त के साथ युवक को किया गिरफ्तार, बैग में डोडा पोस्त भरकर कर रहा था बस का इंतजार। रोडवेज बस में महिला के गले में चेन हुई पार, डूंगरपुर रोडवेज की घटना। तो दीजिए इजाज़त अंजलि को और खबरों के लिए देखते रहिए A R_News. नमस्कार।
सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। आप देख रहे हैं आप देख रहे हैं Alishaan R news, Alishaan R news.